गाइस आज के इस वीडियो में मैं लेकरें आपके लिए आप ऐसे प्रोडक्ट जिनकी स्टार्डिंग प्राइज है मात्र एक रॉपीज हाँ गाइस मात्र एक रुपीज है गाइस गुड़ बॉर्णिंग कैसे आप सब है वह आप सब ठीक होंगे मैं भी ट्यूप हूं तो दोस्तो स्वागे थे आप सबके मेरे चैनल क्रीलाइफ टेक में और आज की जो वीडियो है स्वापी के प्रोडक्ट के उपर है जिनकी मैं आज अन्बॉक्सिंग और उन प्रोडक्ट का मैं रिव्यू आपको बताऊंगा कि वो प्रोडक्ट आपको पर्चेस करना चाहिए कि नहीं चाहिए ऐसे मेरे पांच प्रोडक्ट हैं जिनकी मैं अन्बॉक्सिंग आप करके दिखाऊंगा और उनके बारे में आपको बताऊंगा कि उनकी क्वालिटी कैसी है आप बाय करें कि नहीं करें तो चलिए बिना किसी का एक पार्सल है जो की एक कंप्यूटर है एसेसरी में आता है और यह एक माउस पैड है जिसकी मार्पी 15 रुपय है यह आप देख सकते हैं तो जल्दी से इसकी उन्बॉक्सिंग करते हैं फिर इसका मैं आपको रिव्वी देता हूं कि इसकी क्यासी है तो चलिए पहले इसको उपन कर लेते हैं बिल्कुर अराम से इसको उपन कीजिए कि जब जिए आपके पास पैकेट में आता है क्योंकि यह रवाड का होता है और गलती से भी अगर उसमें ब्लेड लग गया तो खराब भी हो सकता है तो गाइस यह आप देख सकते हैं यह है वो माउस पैट रवाड वाली इसकी काफी अच्छी क्वालेटी है प्रिंट भी काफी अच्छा है गई यह आप देख सकते हैं गाईस और इसकी जो MRP थी यह मुझे सिर्फ पंदर रुपए में परचेस किया तो मैंने इसको सिर्फ पंदर रुपय का ही मुझे मिलाता है तो काफी अच्छा प्रोडक्ट है आप इसको पर्चिस कर सकते हैं मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो वहां से आप जाके चकाउट कर सकते हैं और काफी अच्छा प्रोडक्ट है काई से और अगेन दूसरा प्रोडक्ट है मेरे पास वो भी एक माउस पैड़ी है उसकी व्य मार्पी पंदार रुपए है पंदार रुपए मुझे मिला है ये सो चलिए इसको भी अन्बॉक्स कर लेते हैं देखते हैं कैसा है ये भी इदीज सकते हैं कुछ ऐसा देखता है और इसमें जो प्रिंट है ये इस माउस पैटता ईसकी ही क्वालिटी जैसा है तो यह भी काफी अच्छा है तो इसको मैं डिस्क्रिप्स नमर लिंक दे दूँगा आप इसको पर्चेस कर सकते हैं यह दोनों प्रोड़क्ट में को 15 15 रुपए के पड़े थे तो चलिए प्रिसर प्रोड़क्ट अन्बॉक्स करते हैं आपके सामने प्रिसर प्रोड़क्ट यह है जिसके मार्पी मुझे 16 रुपए पड़ी और यह है एक कॉलर माइक है गाइस यह तो चलिए इसको भी जल्दी से ओपन कर लेते हैं तो फिर मैं देखता हूं बताता हूं आपको कि इसको क्वालिटी कैसी है बिल्कुल नॉर्मल पैकिंग में आया गाई से यह आप देख सकते हैं तो इसको भी उपन कर लेते हैं जैसा यह इसका पाउच है इस पाउच में यह आया है इसके साथ गाईस मुझे एक कॉलर स्क्रिप्ट मिली है योकि आप इस माईक को अटेज करके अपनी कॉलर में इसको लगा सकते हैं और कुछ ऐसा यह माईक है आप देख सकते हैं पाफ वाला माईक है और यह कॉलिटी है इसकी लेंथ भी खीक ठाकी है आप इसको भी पर्चेस कर सकते हैं और नेक्स वीडियो में इसका अलग से एक सेपरेट वीडियो बना दूँगा इसकी कॉलिटी के बारे में और फिर बताऊंगा कि इसमें वाइस कैसी रिकॉर्ड होती है और इसका जो नॉइस कैसा है तो मैं इसक कुछ इस तरीके से यह आप देख सकते हैं यह कुछ इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देदूँगा आप महाफिस आकर चेक कर सकते हैं सो नेक्स प्रोड़क्ट को करते हैं अनबॉक्स तो इस नेक्स प्रोड़क्ट है जो कि मुझे 24 रुपीज में मिला था और यह एक बundana है गाइस तो चलिए इसको ऊपन करके देखते हैं इसकी quality कैसी है कुछ इस तरीके से प mm में हैं इस तरीके से यह उग आछिए आप देख सकते हैं और material की बात करूब तो काफी thin material है इसका जाल इसके पीछे पूरा mention किया गया है यह आप किस तरीके से इसको use कर सकते हैं पूरा mention किया गया है और एक थीक था क्वालिटी है 24 रुपीज के साप से चलिए गाइस नेक्स अंवाक्स करते हैं यह हमारा 5th प्रोड़क्ट है और हाँ गाईस यह जो मेरा 5th प्रोड़क्ट है इसकी MRP काफी कम MRP है अभी तक जित्ते भी मैंने प्रोड़क्ट आपका अन्बोक्स करके देखा उससे समझ लिया आप दो गुना कम MRP का है यह और यह हमारे प्रोड़क्ट में सबसे लास्ट म इसलिए क्योंकि इसकी MRP कम है तो मैं बताता हूं कौन से प्रोड़क्ट है चलिए इसको पहले उपन कर ले तो मैं इसके प्राइस बताता हूं इसकी MRP मुझे प्राइस पड़ा है यह मुझे 8 रुपी आठ रुपे का मुझे पड़ा है और यह एक मुबाइल स्टेंड है तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरीके के मुबाइल स्टेंड है कुछ ऐसा है घाईस यह उखेंड यह आप देख सकते हैं और इसको प्रामेड मुबाइल स्टेंड कहते हैं या अप तीन ुइंठ दिये हुए हाँ आप जिसकों कि मुबाइल इसमें इसमें तेंड कर सकते हैं और इसकी MRP यर proper लोत टी द्यौत 만ा यह थे मेरे प्रोडक्ट जिनके मैंने आपको एक अन्बॉक्सिंग और इनका रिव्यू दिया और काफी अच्छे प्रोडक्ट यह मेरे पास तो इनका मैं बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्टर में प्रोवाइट करवा दूँगा अगर आपको पसंद आता है तो आप जाके च प्रोडक्ट से तो इस तरीके का था गाई से मेरे पास प्रोडक्ट के अन्बॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो और जिसने में मेरे लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो उसका मैं आई बटन में लिंक दे दूँगा, जाके आप वो लास्ट वीडियो भी देख लीजेगा, उसमें भी मैंने प्रोड़क्ट के अन्बॉक्सिंग किया था, जो की काफी अच्छे प्रोड़क्ट थे, काफी अच्छे रिस्पॉंस मिला वीडियो में, और इसी तर अल्देन ठीक है बाई, खुछ रहें एंड इन्जॉय वलने हैं